Welcome to Fantasy Council, आपके लिए अपना आपका ऐसा चैनल जहां पे सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट की बौछार हो रही है, पैसों की बारिश हो रही है, नोटों का तूफान उड़ रहा है, जितने बटोर सकते हो बटोर लो। और एक नई सीरीज का आगाज भी शुरू होने वाला है। एक तरफ रहने वाली है हमारी हरमन की इंडिया वुमेन और एक तरफ आने वाली है एल्सा हेली की ऑस्ट्रेलियन वुमेन टीम। ओडीआई से स्टार्ट कर रहे हैं ये दोनों और ऑस्ट्रेलिया का दौरा रहने वाला है भारत का, जिसमें कुछ ओडीआई मैचेस होंगे और कुछ टी ट्वेंटी मैचेस भी होंगे। जो पहला मैच खेला जाने वाला है वानखेड़े मुंबई में दोपहर डेढ़ बजे। ओडीआई रहने वाला है, बड़ा फॉर्मेट रहने वाला है। इस मैच में बहुत ज्यादा कमाने की अपॉर्चुनिटीज रहने वाली है। अगर आपने ये वीडियो ध्यान से देखी तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आप इस मैच में प्रॉफिट कमा के ही निकलेंगे, ये बात मेरी तरफ से पक्की है। तो बहुत ध्यान से सुनना। पिछले दो मैचेस में एक तो न्यूजीलैंड बांग्लादेश का हुआ, उसमें न्यूजीलैंड भले ही हार गई है लेकिन हमने फैंटेसी में बहुत कमाया। फिर दूसरा मैच जो बीबीएल में खेला गया, जो आपने देखा होगा थंडर और हीट के बीच में, उसमें आया हमारा हंड्रेड परसेंट क्लीन स्वीप वाला मैच, प्लस ट्रेडिंग में फायदा हुआ और मैच विनिंग टीम तो मैंने आपको बताई दी थी कि हीट जीतेगी। तो इस मैच को कौन जीतेगा ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कौन सी टीम ये मैच जीतेगी। पूरी ट्रेडिंग की मैं आपको बताऊंगा कि क्या ट्रेड करनी है इस वाले मैच में और उसके साथ साथ स्मॉल लीग टीम दोनों के स्टैट्स बहुत जानने जरूरी है क्योंकि आज के मैच में टीम बनाना बहुत मुश्किल होगा। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सात आठ बॉलर्स खेल रही हैं, तो कौन बॉलिंग आके कराएगा ये सब चीज मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। तो बने रहे, ध्यान से सुने। और साथ ही साथ मान के चलिए कि मेरी टीम में कोई चेंज होता है तो उस केस में आप क्या करेंगे, उस केस में आपको ज्वाइन कर लेना है हमारा टेलीग्राम चैनल, जहां पे कबड्डी की टीम्स भी आती है। वैसे कबड्डी का एक अपना यूट्यूब चैनल भी है, Fantasy Counsel कबड्डी, अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। कबड्डी की वीडियोस डेली आ रही है। ग्रैंड लीग अभी तक छह सात मैचेस में अपने बंदों ने जीत लिया, ठीक है। अपना भाई अभी वहां पे सब कुछ कवर कर रहा है, तो वो भी आप फॉलो कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, सारी वीडियोस है। और साथ ही साथ ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल Fantasy Counsel का, जहां पे चार लाख से ज्यादा जनता रोजाना कमा रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम चैनल का। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, जिस पे टैप करके आप आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल। जरूर ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे स्मॉल लीग टीम्स मिलती है, पर्सनल गाइडेंस मैं आपको दे रहा हूं रोजाना, पर्सनल गाइडेंस मिलती है यहाँ पे कि आप हमें मैसेज कर सकते हैं, कोई भी आपका सवाल हो कि भाई मान के चलो परेशानी आ रही है कि भाई हम इसमें कैसे इन्वेस्ट करें, तो हर चीज का जवाब यहाँ पे मिलेगा। प्रॉब्लम है अंदर सोल्यूशन है, तो ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल। अब करते हैं लाइनअप्स की बात। और मेरा पेन किधर गया, रुको जरा मैं पेन मंगा लूं एक बार, वहां से पेन ला के देगा, इसमें तो नहीं है, पर इतने में लाइनअप आपको वैसे ही समझा देता हूं क्योंकि मेरी उंगलियां ही काफी हैं। तो इंडिया वुमेन की तरफ से स्मृति मांधना, शेफाली वर्मा, ये दोनों ओपन करने वाली है। यस्तिका भाटिया रहने वाली है इंडियन टीम की कीपर, और उसके साथ ही साथ हरलीन देओल, हरमनप्रीत कौर जो सबसे बड़ा परफॉर्म करती हैं ऑस्ट्रेलिया के आगे, सबसे अच्छे अगर रिकॉर्ड इंडिया की तरफ से किसी के हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तो हरमनप्रीत के हैं। फिर आती है जेमिमा रॉड्रिक्स, और मुझे ऐसा लगता है ये जो डाउन्स है ना, मतलब ये जो वन डाउन सेकंड डाउन है, यहां पे जेमिमा रॉड्रिक्स को सेकंड डाउन पे ये भेज सकते हैं।
इस चीज का ध्यान रखना। फिर आती है ऑलराउंडर, इंडिया की बेस्ट ऑलराउंडर दीप्ति शर्मा, अमनजोत कौर, पूजा वस्त्राकर, स्नेह राणा और रेणुका सिंह। अब यहाँ पे एक कैच है, इनके पास भी बॉलिंग बहुत है। आप देखिए रेणुका सिंह एक बॉलर हो गई है फास्ट, जो पावर प्ले में दिखेंगी, डेथ में दिखेंगी, दस दस ओवर ये अपने दस ओवर का पूरा कोटा कराएंगी। सेम फॉर स्नेह राणा, दूसरी ये बॉलर है, तीसरी पूजा वस्त्राकर है, चौथी दीप्ति शर्मा है। तो एक दो तीन चार, ये चार तो आपको बॉलिंग कराते हुए <coughs> नजर आएंगी ही आएंगी। अब आती है पांचवी छठी बॉलर, पांचवी हो जाती है इनकी अमनजोत कौर और छठी इनकी हो जाती है या तो हरलीन या जेमिमा। आपने देखा होगा जेमिमा से भी बहुत ज्यादा बॉलिंग कराई गई थी, तो आप मान के चलिए छठी बॉलर हरलीन और जेमिमा। मुझे नहीं लगता शेफाली वर्मा के हाथ में बॉलिंग दी जाएगी, नहीं करवानी चाहिए। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स जो बहुत ज्यादा मायने रखते हैं जब भी ऑस्ट्रेलिया और इंडिया आमने सामने भिड़ती है, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। वेन्यू पे भी मुंबई में कैसा खेलते हैं लोग, तो हेड टू हेड में ग्यारह मैच में चार सौ इकतीस रन है और उनतालीस के एवरेज से स्मृति ने अभी तक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ स्कोर किया है। वेन्यू पे तीन मैच में एक सौ तिरपन रन है और छप्पन की एवरेज। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के आगे कौन सी प्लेयर नहीं चलती है, वो है शेफाली वर्मा। ओडीआईज में चार मैच में सिर्फ अट्ठानवे रन, पिछले पांच मैच में छह जीरो बावन नौ सत्रह। <coughs> यस्तिका भाटिया की एवरेज अच्छी है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, बयालीस की एवरेज है, एक सौ इकसठ रन है। लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखेंगे पांच पंद्रह पंद्रह बारह ग्यारह, तो कीपर में हमारे पास आसान ऑप्शन है, एल सहेली बेथ मूनी को हम ले सकते हैं। हरलीन देओल दो सौ छह रन, उनतीस की एवरेज, दो विकेट और वेन्यू पे सिर्फ दो रन। तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो विकेट भी हैं, बैटिंग भी है, दोनों चीज कर लेती है। पिछले पांच मैच में ठीक करके आई है। सतहत्तर पच्चीस छह did not bat और सिर्फ चार रन। हरमन जो सबसे बड़ी स्टार प्लेयर है हमारी भारत की, पंद्रह मैच में पांच सौ तिरसठ रन, छियालीस की एवरेज और तीन विकेट है हरमनप्रीत कौर के ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। वेन्यू पे दो मैच में सिक्सटी नाइन रन और इस वेन्यू को इनसे ज्यादा कोई नहीं जानता क्योंकि अभी आपने देखा होगा हाल ही में डब्ल्यूपीएल खेला गया था तो इन्होंने ही कप उठाया था। पिछले पांच मैच छह नौ छब्बीस एक रन दो विकेट, जीरो रन जीरो विकेट। फिर आती हैं जेमिमा रॉड्रिग्स जिसके सिर्फ और सिर्फ तैंतालीस रन है। वेन्यू पे चार मैच में एक सौ तीन रन है, पिछले पांच मैच में अच्छी बैटिंग करी है, उनतीस तीस चार बयालीस बीस, हम कह सकते हैं एवरेज से थोड़ा ऊपर। फिर आती हैं दीप्ति शर्मा जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आठ मैच खेले हैं, एक सौ तिहत्तर रन करे हैं, पांच विकेट भी लिए। वेन्यू पे तीन मैच में चालीस रन किए, तीन विकेट। पिछले पांच मैचेस में विकेट तो लिए लेकिन बल्ले से परफॉर्मेंस नहीं आ रही है। अमनजोत कौर का होने वाला डेब्यू ओडीआई में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, लास्ट पांच मैचेस में दो विकेट, जीरो एक did not bat और जीरो विकेट। बॉलिंग बहुत ज्यादा कमजोर है इंडिया की अगर आप देखोगे। पूजा वस्त्राकर सात मैच एक सौ सत्तर रन और छह विकेट ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, बैटिंग भी अच्छी कर रही है, बॉलिंग, और ये ओडीआई में अच्छा करती करती हैं। पिछले पांच मैच अगर आप देखेंगे छह रन एक विकेट, ग्यारह रन जीरो विकेट, आई पेरी आ गई, और चार विकेट उससे पहले वाले मैच में। स्नेह राणा पांच मैच चवालीस रन दो विकेट ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, वेन्यू पे छियासठ रन की पारी बहुत अच्छी खेली थी इन्होंने और पांच मैच में पिछले पांच विकेट ही लेके आई है। रेणुका सिंह लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखेंगे दो दो तीन, सात विकेट तीन मैचेस में और एक मैच में विकेटलेस, तो चार में सात करके आई है। अब आती है ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम जिसमें एल्सा हेली और फीबी लिचफील्ड रहने वाली है ओपनर, और हमारी एलिस पेरी, मतलब हमारी आपकी नहीं है, ध्यान रखना। Beth Mooney, Tahlia McGrath, Ashleigh Gardner, Annabel Sutherland, एक अलग ही स्माइल आ गई सबके मुंह पे यार, दूसरी नजरों से देखो। Georgia Wareham, Megan Schutt, Darcie Brown, Jess Jonassen, भाभी की नजरों से देखो सबको। अब ऑस्ट्रेलिया वुमेन की अगर हम जब बात करते हैं तो इनके पास भी बॉलिंग ऑप्शन बहुत सारे हैं। जेस जोनासन हो जाती हैं, डार्सी ब्राउन हो जाती है। अच्छा, जेस जोनासन का जो डाउन रहेगा ना वो एनाबेल सुथरलैंड से ऊपर रहेगा, मतलब एक डाउन नीचे रहेगा, तो आप यहां मान के चलो जॉर्जिया वेराम से पहले आ जाएंगी। तो दो बॉलर जेस, डार्सी, तीसरी हो जाती है मेगन शूट, चौथी हो जाती है वेराम, पांचवी हो जाती है एनाबेल सुथरलैंड, छठी एशले गार्डनर है, सातवीं तालिया मैकग्रा है और आठवीं एलिस पेरी है। बैट मूनी, लिचफील्ड और एल्सा हेली को छोड़ दूं तो ये आठों की आठ लड़कियां बॉलिंग करती है। अब यहाँ पे किसको बॉलिंग मिलेगी जो छठा सातवां बॉलर होगा? देखो एलिस पेरी को ये बॉलिंग देंगे ही देंगे, कराई देती है इंडिया के खिलाफ। एशले गार्डनर को बॉलिंग मिल जाएगी। कटेंगे किसके? कटेंगे किसी के भी, जैसे एनाबेल सुथरलैंड के कुछ ओवर काट लेंगे, फिर यहाँ से जेस जोनासन के कुछ ओवर काट लेंगे, मेगन शूट अपने ऊपर से ओवर कराएगी और अगर मैच जीत रहे होंगे तो पूरे ओवर में नहीं कराएंगी, कुछ इनमें बढ़ जाएंगे, जैसे तालिया में, एशले में, ये चीज़ होती है। तो आठ बॉलर में से कौन से दस पैकेंगे बहुत मुश्किल है कहना। हम्म भारत के खिलाफ एल्सा हेली बहुत मारती है, 45 के एवरेज से 449 रन है और इस वेन्यू पे जब लास्ट टाइम खेली थी तो सिर्फ छह रन बना पाई थी। पिछले पांच मैच में 10, बत्तीस, did not bat, अड़तीस, अट्ठारह। ओडीआई में बहुत अलग रूप में आती है एल्सा हेली। फीबी लिचफील्ड पिछले पांच में तीन, चौंतीस, तेईस, आठ और मुझे लगता है आज पहली बार खेलेंगी ना तो अच्छा ही परफॉर्म करके ये जा सकती हैं। और एलिस पेरी 21 मैच चार सौ इकहत्तर रन, उनतालीस की एवरेज, बत्तीस विकेट भारत के खिलाफ। वेन्यू पे दो मैच में सात विकेट। लास्ट पांच मैचेस देखिए, बयासी रन एक विकेट, बीस रन तीन विकेट, सैंतीस रन एक विकेट, चालीस रन दो विकेट। किसी को नहीं बख्शती हैं ये, हमें भी नहीं बख्शा। बैट मूनी नो मैच, ये भी बहुत तगड़ा खेलती है इंडिया के खिलाफ, 86 की एवरेज, 343 रन और पिछले पांच मैच खराब गए हैं, लेकिन देखना ओडीआई में आती पता नहीं इन लड़कियों को क्या हो जाता है, ऑस्ट्रेलियन तो और लड़के भी इनके ऐसी है। तालिया मैकग्रा तीन मैच 121 रन और चार विकेट भारत के खिलाफ। पिछले पांच मैच देखो, अड़तीस रन दो विकेट, बाईस रन तीन विकेट, चौदह रन एक विकेट, चार run zero wicket. Ashleigh Gardner नौ मैच में 121 रन है और आठ विकेट ये ले जा चुकी है भारत के खिलाफ। पिछले पांच मैच अगर आप देखोगे, इक्कीस चार विकेट, छत्तीस जीरो विकेट, आठ रन जीरो विकेट, छह रन दो विकेट, चौबीस रन एक विकेट। ये भी नहीं छोड़ती भाई, ये किसी को नहीं बख्शती ये दोनों, गार्डनर, पेरी, मूनी, एल्सा।
और फिर उसके बाद भी बैटिंग कंटिन्यू है यार। एनाबेल सुथरलैंड एक मैच में दो विकेट हेड टू हेड में, और लास्ट पांच मैचेस में छत्तीस रन जीरो विकेट, दो विकेट दो विकेट जीरो चार नौ सैंतीस चौबीस चौबीस, लगातार परफॉर्मेंस। जॉर्जिया वेराम के जीरो विकेट है दो मैच में, और इंडिया जनरली लेग स्पिनर्स को अच्छा खेलता ही खेलता है। लास्ट पांच मैचेस में दो दो एक एक लगातार विकेट है एक मैच को छोड़ के। फिर आते हैं मेगन शूट, जिन्होंने भारत के खिलाफ नौ मैच में लिए दस विकेट। लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखोगे एक दो एक एक और सोलह रन दो विकेट। डार्सी ब्राउन इंडिया को परेशान करने वाली बॉलर, जिन्होंने तीन मैच में लिया आठ विकेट, पिछले पांच मैच में जीरो तीन एक एक तीन जीरो। और जेस जोनासन, ये भी भारत के खिलाफ काफी अच्छा करती हैं, बारह मैच में चौदह विकेट है, पिछले पांच मैच में हर मैच में विकेट लिया और गुच्छों में लिए हैं एक दो एक चार दो। Venue report, the surface at the Wankhede stadium is known to be the known to be good for batting specially in the evening matches. अब आप मान के चलो ये शाम तो आएगी, तो टॉस जो जीतेगा वो शायद चेस करने का फैसला लेगा, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा उसके लिए, क्योंकि शाम को वानखेड़े में काफ़ी ज़्यादा ओस आने लगती है और जब भाई आपको पता है ड्यू आ जाती है तो ड्यू आने की वजह से वो मैच में चेस करना आसान हो जाता है। और ये विकेट अच्छा है तो मैं आपको सीधा सीधा बताता हूँ, बैटिंग के लिए विकेट अच्छी है, लेकिन दिक्कत क्या है, आठ आठ बॉलर दोनों टीम से खेलने हैं, यहां मजा आएगा, दिक्कत अपोनेंट के लिए करेंगे, हमारे लिए ये मजा आएगा और इस मैच में बढ़िया तरीके से खेल सकते हैं। ठीक है, बॉलर्स को डेथ में विकेट मिल जाएंगे, थोड़ा पावर प्ले में विकेट मिल जाएंगे अगर इनिशियल मूवमेंट हुई। मिडल ऑर्डर की बैटर्स अच्छा करेंगे। लास्ट जब इंडिया, एक बार देखूं पिच रिपोर्ट है क्या अपने पास, हाँ पहले ये देखते हैं, ये ज्यादा जरूरी है, recent matches at this venue. तो अट्ठाईस फैब को यहां पे इंडिया वुमेन ने बनाए थे दो सौ पांच और इंग्लैंड वुमेन ने चेस किया था दो सौ आठ रन बना के। आठ विकेट पेसर्स को मिले, पांच विकेट मिले पेसर्स को सेकंड इनिंग में और स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में जीरो, सेकंड इनिंग में तीन विकेट। तो पेसर्स का बोलबाला क्लियर नजर आता है। इंग्लैंड वुमेन की अगर मैं बात करूं, एक सौ इकसठ पे ऑल आउट हुई थी, भारत ने चेस कर दिया था इकतालीस ओवर में। फर्स्ट इनिंग में विकेट गिरे दस, जिसमें से दो मिले स्पिनर को, आठ मिले पेसर्स को, और सेकंड इनिंग में तो तीनों विकेट सिर्फ पेसर्स लेके गए थे। बाईस फैब को जो मैच यहाँ पे <coughs> खेला गया था, इंडिया वुमेन ने बनाए थे दो सौ दो, एक सौ छत्तीस पे ऑल आउट हो गई थी इंग्लैंड वुमेन। तो डिफेंड भी हुआ है, चेस भी हुआ है, सब चीज हुई है इस ग्राउंड पे। फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट लेके गए पेसर्स और दो लेके गए स्पिनर। सेकंड इनिंग में यहाँ कारनामा हुआ, तीन विकेट मिले पेसर्स को और छह लेके गए स्पिनर्स। तो जनरली अगर मैं बोलूं ओवरऑल, ये पेसर्स के लिए विकेट ज्यादा मददगार है, स्पिनर को यहाँ पे ज्यादा हेल्प नहीं मिलती है। तो हम जॉर्जिया वेराम टाइप को हम स्मॉल लीग में अब छोड़ सकते हैं। लास्ट टाइम जब इंडिया ऑस्ट्रेलिया से भिड़ी थी तो इंडिया ने एक अच्छा स्कोर किया था, ऐसा कोई खास बुरा नहीं किया था। दो सौ सतहत्तर रन इंडिया ने बनाए थे और ऑस्ट्रेलिया उसे छह विकेटों से जीत गई थी दो सौ अस्सी रन चेज करके। मांदना दस, वर्मा बारह, यस्तिका ने मारे थे उनसठ, मिताली राज ने उस मैच में मारे थे अड़सठ, बहुत अच्छा मैच था। हरमन ने मारे थे सत्तावन रन उस मैच में, ऋचा घोष आठ, राणा जी जीरो, पूजा वस्त्राकर के चौंतीस रन।
फिर यहाँ से विकेट किसने लिए? डार्सी ब्राउन तीन, एक जेस जोनासन और अलाना किंग यहाँ पे विकेट लेके गई थी, दो विकेट लिए थे अलाना किंग ने। अब ये चेज करने आते हैं, इनके ओपनर ही इतने कट्टर हैं। रेचल हेन्स तरतालीस रन और पैंसठ बॉल में बहत्तर एल्सा हेली। फिर मैग लैनिंग के 97 जो इनकी लेजेंड है, लेजेंड कैप्टन मैं मानता हूँ और मेरी फेवरेट कैप्टन, चाहे आप मेंस में बोले चाहे वुमेन्स में बोले, मैं हमेशा मेग लैनिंग को ही फेवर करूंगा क्योंकि बहुत तगड़ी कैप्टन है। एलिस पेरी 28 रन, बेथ मूनी 30, तालिया मैग्रा जीरो। उसके बाद भी इनकी इतनी लंबी बैटिंग थी और इन्होंने सिर्फ और सिर्फ आपको मैं बताऊं 49.3 में 280 कर दिए थे। ये थोड़ा और पहले जीत जाते, लेकिन इन्होंने थोड़ा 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 ऊपर कंपनसेट कर दिया था। जैसे मेग लैनिंग के 103 में 97 हो गए थे, तो इस चीज़ में इंडिया की तरफ से विकेट किसने लिया था? एम सिंह ने एक विकेट लिया था, पूजा वस्त्राकर ने लिए थे दो विकेट और स्नेह राणा ने लिया था इस मैच में एक विकेट। तो ये हुआ था पिछले मैच में। ट्रेडिंग करते हैं अब, बहुत चीजें पता लग गई है, थोड़ी ट्रेडिंग श्रेडिंग हो जाए तो स्पोर्ट्स बाजी मैं खोल रहा हूं ताकि इंडिया वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन में हम ट्रेड कर सकें। और मैंने गलती से दूसरा मैच खोल दिया है, मेरे पांच नंबर काट लेना। चलो इतने हम लोगों को बात करने का मौका मिल गया, इतने मैच खुलेगा। वीडियो देख रहे हो, लाइक नहीं करी अभी तक, क्यों लाइक और कमेंट में कंजूसी करते हो? मैं बता देता हूँ, गिव अवे है इस वीडियो में। टॉप टेन लकी विनर सौ रुपए पेटीएम कैश, पांच बेस्ट कमेंट दो सौ रुपए पेटीएम कैश। टेलीग्राम पे विनर अनाउंस हो जाते हैं, पैसा ले जाते हैं। और स्पोर्ट्स बाजी पे हम आ गए हैं स्टैट्स प्रो पे। India women will win the ODI match against Australia women. बहुत अगर ऑनेस्ट ओपिनियन दूं मैं अपनी, इंडिया की बैटिंग अच्छी है, इंडिया की बॉलिंग ज्यादा अच्छी नहीं है, तो मैं अगर इसको प्ले करूंगा ना तो मैं इस पे फॉल्स पे जाऊंगा और फॉल्स पे छह रुपए के भले ही मिल रहे हो, लेकिन मुझे पता है ये मेरे अच्छे खासे प्रॉफिट के पैसे हो सकते हैं। तो साठ हजार इन्वेस्ट करके मुझे मिल रहे हैं यहाँ चालीस हजार रुपए। मैं यहाँ ज्यादा जोर डालूंगा क्योंकि मुझे पता है ऑस्ट्रेलिया <coughs> बहुत नीचे तक बैटिंग है यार, नहीं हारेगी। बीच में मौका मिले एग्जिट करने का आप कर सकते हो, लेकिन मैं तो नॉन एग्जिट करके खेलूंगा ये पूरा मैच ही, ऑस्ट्रेलिया को एक साइड करके प्रैक्टिकल चलूंगा मैं इस गेम में। पहले दो मैचेस तो मैं ऑस्ट्रेलिया को ही जिताने वाला हूं, भले ही आगे आने वाले मैचेस में एक आधे में इंडिया को हम जितवाएंगे, लेकिन यहाँ पे यही चीज़ होने वाली है। आगे चलते हैं, ये थी मेरी इस मैच की ट्रेड। और दूसरा सवाल है, toss winning team will elect to bat, नहीं, वो चेस करने को जाएंगे, वानखेड़े में मैच है, तो इस पर भी आप चाहें तो ट्रेड कर सकते हैं। और डाउनलोड करें स्पोर्ट्स बाजी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट मैंने पिन किया हुआ है, दोनों जगह से आपको स्पोर्ट्स बाजी का लिंक मिल जाएगा। डाउनलोड करें, स्टैट्स प्रो पे जाएं, खेलना चालू करें, पेलना चालू करें। आगे कंटिन्यू करते हैं की प्लेयर्स की तरफ। लेकिन अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं करा है, वीडियो देख रहे हैं पहली बार, तो सब्सक्राइब जरूर कर देना अपने प्यारे प्यारे हाथों से। जुड़ जाइए हमारे Fantasy Counsel के परिवार में, आपका भी एक हिस्सा हमारे साथ जुड़ जाएगा और आपका भी प्रॉफिट होना चालू हो जाएगा। और वीडियो को लाइक कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि हर दिन आपको हर मैच की वीडियो मैं प्रोवाइड कराने वाला हूं सिर्फ और सिर्फ इसी यूट्यूब वेरीफाइड चैनल पे। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। ये मैंने बता दिया।
की प्लेयर्स में इंडिया की तरफ से दीप्ति शर्मा मुझे नजर आती है, दस ओवर पक्का कराएंगी, बैटिंग भी करेंगी, इतने पॉइंट्स दे जाएंगी कि ड्रीम टीम में आ जाएंगी। फिर हम आते हैं एशली गार्डनर पे। एशली गार्डनर का भाई हमेशा से रहा है कि ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स देती आ रही हैं, इंडिया के अगेंस्ट विकेट भी लेती हैं और बॉलिंग इनको मिलती ही मिलती है। तो एशले गार्डनर को आप अपना ग्रैंड लीग में जरूर रखें। पैरी खेले और हम ना ले, ऐसा कभी हुआ है? जब हुआ है तब भी हम जीते हैं। मतलब ये इनका एक काम है कि मैं अगर लूंगा तो भी जिताएंगी, मैं अगर ड्रॉप करूंगा तो भी जिताएंगी। तो मैं तो आज लूंगा, ग्रैंड लीग में भी लूंगा, स्मॉल लीग में भी। हाँ भूल जाता हूँ सब कुछ, कहाँ था मैं। हेड टू हेड इक्कीस मैच में चार सौ इकहत्तर रन, उनतालीस के एवरेज और बत्तीस विकेट भारत के खिलाफ। वेन्यू पे भी सात विकेट है। रखना अपनी टीम में, काम आएंगी। जॉर्जिया वेराम, जॉर्जिया वेराम छोड़ो यार, चलो जॉर्जिया वेराम मैं बताऊं क्यों मना करूंगा, क्योंकि लेग स्पिन है, मिडिल ऑर्डर अच्छा खेलता है लेग स्पिन को। तो आप जॉर्जिया वेराम की जगह आप जा सकते हो डार्सी ब्राउन के लिए। डार्सी ब्राउन अच्छी बॉलिंग करा सकती है और डार्सी ब्राउन और मेगन शूट से सबसे बड़ा खतरा है शेफाली वर्मा को, तो इस चीज का ध्यान रखना। और फिर आती हैं एल्सा हेली, कीपर बैटर हैं और अभी हार का बदला देखना ये इस मैच में, टेस्ट मैच अभी जीती है इंडिया, मैं बहुत खुश हुआ, लेकिन एल्सा हेली के इरादे अलग रहेंगे इस मैच में। कैप्टन वाइस कैप्टन में देखो, कैप्टन तो मुझे लगता है Alyssa Healy, Ellyse Perry, Ashleigh Gardner, इनसे तगड़ी कैप्टन ऑप्शन कोई है ही नहीं और सबसे सेफ भी यही है। वीसी में आप जा सकते हैं बैट मूनी के लिए, कब? जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रहा हो। तालिया मैग्रा को भी आप वीसी तभी बनाना जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रहा हो, वरना नहीं। और दीप्ति को कब वीसी करे? जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रहा हो, मतलब जब इंडिया पहले बॉलिंग कर रही हो। तो ये चीज का ध्यान रखना, कोशिश करना ऑस्ट्रेलिया से ही आपकी सीवीसी आए, क्योंकि इंडिया से आना मुझे थोड़ा मुश्किल लग रहा है। इसे जीरो बढ़ा देते हैं इधर। चालीस मैच ऑस्ट्रेलिया जीती है हेड टू हेड में और दस मैच जीती है इंडिया। आज कौन चल सकता है इंडिया से? देखो हरमनप्रीत के मुझे लग रहे हैं चांसेस अच्छा करेंगी, दीप्ति अच्छा करेंगी, पूजा वस्त्राकर अच्छा करेंगी, पहले बॉलिंग करी तो रेणुका सिंह भी अच्छा करेंगी इस मैच में। टॉप फोर में से कोई एक ही बंदी अच्छा स्कोर कर पाएगी, बाकी दो तीन तो फ्लॉप ही हैं। अब यहां से ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मैं बात करूं, मुझे लगता है फीबी लिचफील्ड का आज अच्छा दिन रहने वाला है। एलिस पेरी का तो रहेगा ही रहेगा, बैट मूनी अच्छा स्कोर करेंगी, एशले गार्डनर भी बॉलिंग से ज्यादा पॉइंट दे जाएगी, बैटिंग से नहीं। बॉलिंग में अगर हम बात करें तो डार्सी ब्राउन बहुत अच्छा करेगी इंडिया के खिलाफ, बाकी एक दो एक दो आपको रोटेट करने पड़ेंगे सीवीसी के साथ। चलो अब बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, ये है मजेदार मुकाबला। तो स्मॉल लीग टीम बनाने में बहुत मजा आएगा। MyMaster11 पे मैं सारे कॉन्टेस्ट खेलता हूं और आपने देखा होगा यहाँ पे हम और आप जो खेल रहे हैं कितना ज्यादा जीत रहे हैं, प्रॉफिट बहुत तगड़ा आ रहा है। नो जीएसटी ऐप है, आपका जीएसटी नहीं लगता, डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कमेंट मैंने पिन किया हुआ है, जो वीडियो आप देख रहे हैं उस लिंक से डाउनलोड करें MyMaster11, refer code use करें FCOUNSEL और पैसा कमाना चालू करें। तो बैट मूनी, एल्सा हेली, दो कीपर मैंने ले ली है। उसके बाद हम आते हैं एलिस पेरी ले लेते हैं, हरमनप्रीत कौर को ले लेते हैं, अभी दो बैटर रखते हैं, ओपनर कोई आउट हो गया मांदना और शेफाली में से। एशले गार्डनर को रखना पड़ेगा, दीप्ति शर्मा को रखना पड़ेगा, हैदर ग्राम खेली तो देखते हैं, पहले बॉलर को उठा लेते हैं जो मेन मेन बॉलर है। मेगन शूटर रखूंगा। इधर से इंडिया से सिर्फ और सिर्फ रेणुका सिंह, डार्सी ब्राउन देखो छह परसेंट सेलेक्ट है, लेकिन फिर भी मैं अपनी टीम में ले रहा हूँ। कितने प्लेयर हो गए? नौ, दो प्लेयर की जगह बची है। अब इन दो प्लेयर में जेस जोनासन अगर खेले तो ठीक है रखेंगे, बट पहले ले लेते हैं तालिया मैग्रा को और अगली रखते हैं पूजा वस्त्राकर, बॉलिंग भी कराएगी बैटिंग भी कराएगी। तो ये रहने वाली है मेरी टीम, जिसमें सीवीसी मेरे रहने वाले हैं पेरी गार्डनर। इसमें कोई चेंज नहीं होगा, इस चीज का सारे लोग ध्यान रखें। यही मेरी टीम रहने वाली है और इस टीम में कोई चेंज नहीं होगा। तो इस टीम को कृपया करके आप सेव कर लें। एक चेंज आप क्या कर सकते हैं, मान के चलो इंडिया अगर पहले बैटिंग करे तो रेणुका सिंह को हटा के आप यहां पे कोई दूसरी, जैसे मांदना को ले सकते हैं अपनी टीम में, या फिर एनाबेल सुथरलैंड को भी डाल सकते हैं क्योंकि वो बॉलिंग भी कराएगी। तो ये रहती है मेरी आज की प्रिडिक्शंस, मेरी टीम। और फिर हम मिलते हैं सीधा टेलीग्राम चैनल पे, और आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। कोई चेंज हुआ तो टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा, इसलिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखना। और मिलते हैं सीधा टॉस के बाद।